एलो स्टूडेंट्स टिग्नोमेट्री के टोपिक को कंटीनु करते हुए सबसे पहले हमारे पास टिग्नोमेट्रीक टेबल के बारे में हमें पता होना चाहिए क्योंकि नेक्स्ट अक्सरसाइज जो करने जा रहे हैं वो कम्प्लेटली इन वेल्यूज पे डिपेंड है तो फ त्रिए फॉर से डिवाइडेंग को मैंने यहां पे यहां पे वह और पर उनीच ट्रम के ओपर ने यहां पर प्लाई को धील रूठ आप शे जिरू को स्केर रूठ जीरो us iGM वन फोर सिहरूठ इसे यहां एउन उन 25 में रूठ्ट तो बन गया और यह क्या बन गया वही वना आ गया यह तो टेबल बन गई किसकी साइन की साइन की टेबल बनने के बाद जब कोस की टेबल की बात करते हैं तो साइन और कोस की जो वैल्यू जहां जहां सम 90 डिगरी बनता है वो इंटरचेंज हो जाती वैल्यू जो इसमें 0 पे है व वो कोस में 60 पे मिलेगी अब 45 और 45 का सम तो 90 होता है इसलिए यह वैल्यू सेम आती है कोस 60 डिगरी है वो साइन 60 वो कोस 30 है और साइन 90 है वो कोस जीरो है तो यह समझे लो यह वैल्यू ऐसे लिखी गई है तो इदर पीछे से इसको लिखोगे तो किसकी आगई ही कोस की टेबल है वो तेयार हो जाती है next हमें पता है कि 10 10 की table क्या होती है 10 होता है sine upon में COST तो 0 upon में 1 से क्या बन गहाए 0 बन गहा 1 upon 2 upon root 3 upon 2 है तो 2 से 2 divide होगे 1 upon में root 3 बन गहाए ऐसे ही 1 upon root 2 को 1 upon root 2 से divide करोगे तो 1 होगा अब सेम टर्म divide कर रहे हो इसमें 2 divide होगे रूट 3 अपोन वन आएगा जो कि रूट 3 लिख सकते हैं दियान देने का पॉइंट नेक्स्ट यह है वन अपोन में 0 है अब किसी भी नंबर को 0 से डिवाइड करोगे तो वो क्या बनेगा नोट डिफाइंड बनेगा वे इसके बाद नेक्स्ट अपने पास अगर मैं बात करता हूँ जैसे ही साइन कोस में रिलेशन है वैसा ही रिलेशन है टैनोरे कोट में भी जो 0 है वो 90 पे 30 है वो 60 है 45 है वो 45 है 60 है वो 30 है और 90 है वो 0 पे या इसको ऐसे भी लिख सकते हो कोस रेसी प्रोकल वन हो गया रूट 3 अपन में टू का टू अपन रूट 3 हो गया वो न अपन में रूट 2 है तो रूट 2 हो गया 1 अपन टू था तो तो डू बन गया अब 0 का रेसी प्रोकल है उध्यान रखने में नियुक्onden कोगि 0 कम 0 उपनं 1 लिख सकते हैं तो 0 अपन 1 ऑप पून जीरो लोगेस, तो वो क्या बन जाएगा? जो सीकेंट 0 को सीकेंट 90 है जो 30 है वो 60 है 45 है 45 है 60 है उसके 90 है तो एक्सरसाईज 8.2 करने अहिए कवले हमें अच्छä सब continents क्या सिखना है है यह टेबल ऑइसको लर्न करना है टेपल को लर्ण कर लेंगे तो इसी के बेश पे कम्प्लीट अक्सरसाइज 8.2 है उसको हम सोल करने जा रहें और यह भी किलिए रहें कि कोई ने कोई इन वैल्यू से रिलेटीड के उसन है वह हमें अपने एक्जाम में अपने टेस्ट में भी मिल सकता है तो अक्सरसाइज 8.2 स्टार्ट करता हूं मैं किस्टन नूम्बर फैस्ट है अपना इवेल्वेट दी फोलोईंग क्या इवन है वह फैस्टी पार्ट कि साइन 60 डिगरी इंटू में हमारे करने है तो टेबल का अच्छे से पता होना चाहिए साइन 60 डिगरी साइन 60 डिगरी होता है रूट 3 अपन में टू इंटू कोस 30 डिगरी कोस 30 डिगरी भी रूट 3 अपन में 2 होता है साइन 30 डिगरी 1 आपोन में 2 को 60 डिगरी की वैल्यू 1 आपोन में 2 तो यहां से सोल किया तो root 3 into root 3 यह वो आपका 3 बन गया upon में 2 into 2 है वो क्या बन गया 4 बन गया पलस 1 upon 2 into 1 upon 2 है वो किसके equal हो जाएगा 1 upon में 4 के equal हो गया तो यहां से 4 LCM ले लिया 3 plus 1 4 अपन में 4 जो के आपका result किसके equal आ गया वन तो क्या है भी जो नया काम है वो क्या है के वल इंटिग्नो मेंट्रिक रेशियोज की value पूट करना है तो अपने पास अपने से लेवस में जो भी ये values पूट करने का जो काम है वो mainly 0, 30, 45, 60 और 90 डिग्री का है इनको अच्छे से आप लोगे read कर ले इसी का part number second है हमारे पास 210 inverse 45 डिग्री पलस में cos square 30 डिग्री माइनस sign square 60 डिग्री अब ये कहोगे कि value तो हमारे पास जो है वो single में है वही किस में value single में है आपको यहाँ पे जो value है जो जरूरत है वो आपके पास किसकी है वही कि square में हमें use करना है तो कोई problem नहीं है आप इसको क्या लिख सकते हो two into में 1045 डिग्री का whole square पलस में इसको क्या लिख सकते हमें cos 30 डिग्री का whole square और minus में sign square 60 डिग्री है तो इसको sign 60 का whole square लिख सकते हैं तयान होगा मैंने starting में यह आपको बताया था कि अगर हम कहीं भी sign square A लिख रहे हैं तो इसका मतलब होता है कि वो sign A का whole square है A का roll नहीं है वहीं समय तो ऐसे ही आप इसके उपर काम कर सकते हो जो कि 2 into में 1045 degree की value 1 है one- fonska स्क्र VIC号 गोंस थर्टी डिग्री की वैलीव हूर हमारे पास रूर्ट 3 अपान में टू है तो इसका सुकेर हो जाएगा साइन स्क्रेश्टित कैमारंे स्प्राइब गोंस से क्या हो जाएगा तो यह बन گा टू इंटो में one का स्केर one आ गया है तो आपके पास two in two one किस के equal आ गया two के एक वोल आ गया तो यह भी आपके पासे जो exercise eight coign two का question number fast है जिसके मैं बात कर रहा हूँ total आपके पास five parts given है part number second ऐसा है जिसमें सुकेर में use हो रहे है part number fifth ऐसा है जिसमें सुकेर में यूज हो रहा है और मेरा मानना यह है कि जो सुकेर में यूज होता है वो तो और भी इजी है यह तो चलो कैंसल हो गया कैंसल नहीं भी होता तो रूट तो अटा रहा है क्या कर रहा है रूट अटा रहा है तो सुकेर वाले प्रती फहाइव डिग्री इअ पूरे में थ्भाइव अपने पास सीकेंड थर्टी डिग्री나ीई इस फma ध्लस में को सीकेंड थर्टी डीग्री अ अटो थियां से हम लोग क्या करेंगे वही वैल्ल्यूप other करने हमें तो क फुर्टी फाइव डिग्री 1 अठोन म不是 रूट टू है डिनॉमनेटर में सीकैंड 30 डीगरी तो ठर्टी भता है जो रेस만 यो उसका रेसी प्रोकल्ट सac पॉन To कर रेसिप्रॉकल क्या बन गया हमारे पासे डू बन गया क्या लिख सकते हैं वन अप पॉन में रूट टू डिवाईड वाई डिनॉमिनेटर में ये लोगे तो आपके पास लिखोँ कितना आ गया हुरूट थ्री को टु पलस में टू रूट थ्री बन गया है snow अमरेतर भी डबल है डिनॉमिनेटर भी डबल है तो र rolling लोग है तो आप लोग लिख सकते हो वन अपोन मेंpause 2 इंटो में रूट 3 अपोन में क्या घए 2 पलस to root 3 बन गया और कि यहां— क्या लिख सकते हैं इसको क्रीक्षित ₺ अपोन में अब मैं यहां पर डिवाइड में बात करूँ तो अमहारे पास क्या बन रहा है ब रूट तू इंटू में डो पलस атив रूट ठी RES तो आप छेस से डो को रूड थी 140 अब इसको रूड तू इंटू में 1 तो यहां पर क्या करें तो रूट 3 माइनस 1 से मल्टीप्लाई रूट 3 माइनस 1 से डिवाइड तो नियुम्रेटर में तो बन गया हमारे पास रूट 3 इंटू में रूट 3 माइनस 1 डिवाइड रूट 3 माइनस 1 डिवाइड रूट 3 को अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ तो मैं 3 माइनस में रूट 3 कहलाएगा डिवाइड बाई 3 माइनस 1 डिवाइड रूट 2 में 2 है तो 4 रूट 2 बन गया हमारे रूट 2 को भी अटाना है तो एक बार फिर से रैसनलाइजेशन कर दो रूट 2 से मल्टीप्लाई और रूट 2 से डिवाइड ऐसा कर दोगे तो नियुम्रेटर में द्यान दीजिए रूट रूट 3 को रूट 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो रूट 6 बन गया डिवाइड बाई 4 इंटो में रूट 2 को रूट 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 2 बन गया जिसको मैं लिख सकता हूँ 3 रूट 2 माइनस में रूट 6 और अपोन में क्या गया 8 के इकोल आ गया तो ये पार्ट किसली करवाए आपको कि 3rd और 4th दो पार्ट एक ऐसे है जिसमें ये इस परकार की situation बननी है कि rationalization आपको करना पड़ेगा उसके बाद आप last अंजाम तक किसन में पहुंच सकते हो तो fast question के two parts और है जिनको आप खुद try करोगे ऐसी कोई problem आएगी नहीं फिर भी अगर कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे से discuss कर सकते हैं सेकिंड के रहे चूज दी correct option and justify your answer फैस्टी पार्ट की मैं बात करूं तो यह लिखा हुआ है तू 1030 डिग्री अपॉन में अपने पास one plus 10 सुकेर 30 डिग्री अब 1030 डिग्री की value पता होनी चाहिए भई हमें 1030 डिग्री है वो one upon में root 3 होता है तो two into में one upon में root 3 divide by one plus one upon root 3 का square करोगे तो क्या बन गया one upon में 3 बन गया तो numerator तो two upon में root 3 है denominator में LCM लोगे तो four upon में 3 हा गया तो यहां से क्या लिख सकते हैं आप इसको two upon में root 3 into में three upon में four two से अफका ये two पे divide हो गया root 3 से 3 ए वो root 3 पे divide हो गया root 3 upon में two हो गया और root 3 upon में two है अपने पास दो ही value पे होता है किस पे होता है भाई two values पे एक sign 60 degree और एक cost 30 तो हमारे पास जो हम पोर ओप्षन देख पा रहे हैं इन ओप्षन के अंदर साइन सिक्स्टी डिग्री है क्या हमारे पास है साइन सिक्स्टी डिग्री है तो आपका जो ओप्षन ए है वो क्रेक्ट ओप्षन है हम नेक्स्ट अपने पाफ इसी का सेगंड पार्ट है सेगंड पार्ट में कह रहा है वन माइनस 10 सुकेर 45 डिगरी अपोन वन पॉलस 10 सुकेर 45 डिगरी है तो 10 45 की तो रिए 1 है सुकेर करोगे तो वनका सुकेर 1 ही बनेगा तो 1-1 upon 1 plus 1 तो 0 upon 2 हो गया और 0 upon 2 है तो clear रहे कि not defined है क्या हमारे पास है not defined है और option को देख पा रहे हैं तो उसमें 1090 है 1 है, sin45 और 0 है तो हमारे पास ही जो A वाला option है यहां भी, किसका वही A का, जो 1090 डिगरी है वो correct option है table हम लोग कर रहे है तो उस table से अगर आपने read किया हो तो जो 1090 डिगरी बनेगा वो not defined होता है not defined तो हमारे पास 1090 भी है code 0 भी है लेकिन जो option के according है वो केवल 1090 है part number third है अपने पास third में यह करा है sin2A is equal to 2sinA is true when A A की values given है मैं यहाँ पे A वाला option ही ले लो भी कौन सा option ले लो A का A में जो option है वो A की value 0 degree given है अगर मैं इसमें A के place पे 0 degree put कर दूँ तो यहाँ से result बनेगा sin0 is equal to 2sin0 अब sin0 पे value 0 होती है तो 2 into sin0 पे value 0 है तो 0 is equal to 0 which is true तो true है तो यहाँ से भाई option A है वो आपका क्या हो गया correct option हो गया next try करने की ज़रूरत ही नहीं है और करके देखोगे तो check कर लो बाकी सब किसमें आ जाएंगे false में आ जाएंगे नेक्स्ट अपना पार्ट नमबर फॉर्थ है वे फॉर्थ पार्ट में यह करा है 2 10 30 degree upon में 1 minus 10 square 30 degree है तो यहाँ के पास आप देख सकते हो 10 30 की value 1 upon में root 3 है divide by 1 minus 1 upon में 3 बन गया क्योंकि सुकेर हो गया न 1 upon root 3 का 2 upon root 3 upon में 3 minus 1 2 upon 3 जिसको आप लिख सकते हो 2 upon root 3 into 3 upon में 2 2 से 2 divide यह root 3 पे आपका result कितना आ गया root 3 अब root 3 है जो हमने table 0 to 90 degree रीड की है उसमें 2 place पे ही है और वो 2 place क्या क्या है एक तो आपके पास 10 60 degree और एक record 30 degree तो आप यहां पे देख पा रहे हो जो option हमारे पास दे रखे हैं उसके अकोर्डिंग जो 10 60 degree है वो आपका correct option हो जाएगा तो यह था question number 2 second way नेक्स्ट अपने पास question number 3 है और 3rd question में क्या कह रहा है आप से if 10 a plus b is equals to root 3 और इसके अलावा क्या given है 10 a minus b is equals to 1 upon में root 3 उसके अलावा यह कह रहा है आप से 0 degree less than a plus b less than equals to 90 degree k और b का sum है वो 0 से 90 तक है और a greater than b है find a and a b a और b का sum है वो 0 से 90 डिगरी तक है तो clear है कि a and b are acute angles तो अपने पास यहां देखिए 10 a plus b is equals to root 3 है तो root 3 10 की table में कहां होता है क्योंकि left में 10 है तो right में भी हम 10 बना लेंगे किसलिए 10 से 10 को cancel करने के लिए both side same technometric ratio जरूरत हो तो आप apply कर सकते हो और cancel करने के आप शिक्तावत उनको cancel भी कर सकते हो तो यहां से a plus b is equals to कितना आ गया 60 degree आ गया ऐसे इस result के बेश पे यहां से इधर से बना सकते है 10 a minus b is equals to 10 30 degree 10 से आपका 10 cancel हो गया और a minus b is equals to 30 degree बन गया fast और second two equations आ गही जो a और b में है तो आप तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है a का coefficient भी इक्वल है b का भी इक्वल है मैं second को fast में add कर दूँ क्या कर दूँ है इसको add add करने से b से b cancel हो गया 2 a is equals to 90 degree आ गया और 2 से divide कर दूँ तो a की जो value है वो कितनी आ गी हमारे पास है 45 पूटिंग दी value of a in equation a fast a की value अगर मैं equation fast में put कर दूँ तो a के place पे 45 रख दूँ तो a plus b is equals to 60 है तो क्या बनेगा यहां से 45 plus b is equals to 60 तो b is equals to 60 minus में 45 जो कि किसके equal आ गया है 15 डिग्री तो आपका जो result है वो क्या है भई a is equals to 45 डिग्री और b is equals to 15 डिग्री यह हमें इसका solution करना है next आई है इसका last question आपका question number 4 थे state whether the following are true or false justify your answer फैस्टी पार्ट कह रहा है sign a plus b is equals to sign a plus sign b a plus b is equals to sign a plus sign b बताना है भी हम साथ में justify भी लिखा हुआ है तो reason भी देना है मैंने यहां पे let कर लिया कि a is equals to 30 डिग्री है और b is equals to 60 डिग्री क्यों कम से कम ऐसा तो हम लोग लिख लें कि उनका sum करें तो हमारे पास table के according value अगर ऐसा मैं करता हूँ तो a को 30 बी को 60 रख दूँ तो sign 30 plus 60 बन गया भी और उदर बना sign 30 plus में sign 60 अब table के according value रखो गए थे तो sign 90 डिग्री हो गया जो की 1 होता है और sign 30 की value 1 upon 2 है sign 60 की value root 3 upon 2 है अब बताइए मेरे को क्या 1 is equals to 1 upon 2 plus root 3 by 2 के equal है वही नहीं है नहीं है तो यह क्या कहलाएगा आपका false कहलाएगा विकोज यह आप इसका region दे सकते हो पार्ट नमबर second कर है the value of sign theta is increasing as theta increased आपने table read की है अगर table के according देखा हो तो आपको मैं एक बार फिर से बता दूँ कि table के according हम लोग देख सकते हैं यह देखे sign की table 0 degree पे 0 था 30 पे 30 था 45 पे 1 upon root 2 है 60 पे root 3 by 2 है 90 पे 1 है जैसे जैसे theta की value increase हो रही है sign की value भी increase हो रही है तो अगले दोनों parts का answer मिल जाएगा एक बार cost को भी check कर लो cost में 1 है root 3 by 2 1 upon root 2 1 upon 2 और 0 cost में theta increase हो रहा है angle increase हो रहा है तो value decrease हो की वहाई है तो यहां से आपके लिए अब सेगंड पार्ट के लिए आंसार देना कonda जिसमें आप कह सकते हो सेगंड पार्ट है वह आपका क्या है वह यब टरी हो तो इसमें आप कह सकते हो साइन थिट्टा कि इस इंक्रीज कि एज थिट्टा इंक्रीज नेक्स्ट वाले के अंदर थर्ड के अंदर आपके पास क्या क्या लाएगा वह उसमें भी यह कह रहा है को स्थिट्टा इंक्रीज एज थिट्टा इंक्रीज तो यह फॉल्स होगा इसमें आप कह सकते because cos theta is increase but यहां cos theta is increase की बज़ाए आप लोग क्या लिखोगे decrease लिखोगे cos theta is decrease as theta increase theta अगर increase हो रहा है cos है वो क्या होता है decrease होता है यह increase कर रहा है तो यह false हो जाएगा part number 4 कह रहा है sin theta is equals to cos theta for all value of theta कह रहा है all value के लिए इक्वल नहीं है let theta is equals to 30 degree ले लिए हमें तो इदर तो sin 30 हो गया इदर हमारे पास cos 30 हो गया तो sin 30 की value है वो तो 1 upon me 2 है cos 30 है वो root 3 upon me 2 है तो 30 के लिए equal नहीं है नहीं है तो यह क्या कहलाएगा false कहलाएगा all कह रहा है sum value अगर कहे तो यह true है all value कह रहा है तो यह क्या है false है ऐसे फिफ्ट पार्ट आपका quote is not defined at age age equals to 0 तो quote 0 degree के उपर 1090 वाला 1090 पे not defined है तो quote 0 पे भी not defined है तो यहां पे आप लिख दोगे क्या कहलाएगे भाई यह true होगा तो आप कह सकते हो quote a is a not defined at age equals to 0 degree तो यह बिटे थी आपके पास अक्सर साइज 8.2 जो कि हमने complete कर ली और अच्छे से इसको फिर note होग में आप लोग कर लेंगे इससे आगे next वीडियो में अच्छे से आगे नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से आगे नेक्स्ट वीडियो में